A very good morning students. I am your social studies teacher Deepika ma'am. आज की क्लास में हम स्टार्ट करेंगे chapter number two page number 197 पर चैप्टर टू जिसका नेम है लिविंग लॉन्गर एंड हेल्थियर यानी कि जो हमारी लाइफ है उसे हमें बहुत लॉन्ग जीना चाहिए और वो हमारी लाइफ तो लंबी हो लॉन्ग हो लेकिन साथ ही कैसी हो वो हेल्थियर यानी कि स्वस्थ और अच्छी हो। तो स्टूडेंट्स इस चैप्टर को हम पूरा रीडिंग नहीं करेंगे। इस चैप्टर के कुछ मेन पॉइंट्स उनको हम अपनी वीडियो क्लासेस में डिस्कस करेंगे। बाकी चैप्टर जो बचेगा उसको आप सेल्फ रीडिंग करेंगे। साथ ही जो भी आपको कोई भी डाउट होगा उसको आप मेरे साथ ऑनलाइन क्लास में यानी कि जो हमारे गूगल मीट की क्लास होती है उसमें डिस्कस कर सकते हैं। या फिर जब आप फिजिकली स्कूल आएँगे तब आप उसको डिस्कस कर लीजिएगा। तो चलिए चैप्टर वन चैप्टर टू की क्लास नंबर वन हम स्टार्ट करते हैं। People in developed nations are living in good health. लोग जो नेशन नेशन मीन्स कंट्री, जो देश को लोग डेवलप करते हैं, उसका विकास करते हैं, वो लोग जो है एक अच्छी और हेल्दी लाइफ को वो जीते हैं। Making health choices can help us look our best, feel good and live longer. हम अपनी लाइफ को हेल्थी बनाने के लिए जिन जिन चॉइसेस को, यानी कि बहुत सारे जो भी विकल्प हैं उनको हम जिसको चूज करते हैं वो हमें क्या हेल्प करते हैं? अस लुक our best, हमारा जो बेस्ट लुक है वो देने के लिए, या कोई भी हम काम कर रहे हैं उसमें हमारा बेस्ट परफॉर्मेंस देने के लिए, फील गुड हमें अच्छा फील कराने के लिए, एंड लिव लॉन्गर और एक अच्छी और लंबी लाइफ जीने के लिए। तो यहाँ पर जो उसने हेल्थ चॉइसेस बोली है, इसमें इसने हमारी गुड हैबिट्स की बात की है, जैसे कि एवरी मील, मील मीन्स खाना खाने से पहले या उसके बाद में हमें जो है हैंड वॉश करने चाहिए, और जब भी हम वॉशरूम जाते हैं तो हमें हैंड वॉश करने चाहिए, हमें अर्ली मॉर्निंग जल्दी उठना चाहिए। तो इस तरह से जो हमारी लाइफ में अलग तरह अलग अलग जो हैबिट्स हैं, इनकी जो हम चॉइसेस करते हैं कि हमें ये हैबिट्स अडॉप्ट करनी है, ये नहीं करनी है, तो ये हमें क्या कराती है, फिर अच्छा फील कराती है। फॉर एग्जाम्पल, कोई भी बच्चा है या कोई भी है, वो डेली लेट उठता है, लेकिन एक दिन वो जो है जल्दी उठेगा तो उस दिन उसका जो डे होगा वो कैसा होगा, उसको फ्रेश फील होगा, उसको अच्छा लगेगा और जो भी उसके डेली वर्क है उसको काम करने में बहुत मजा आएगा। तो इस तरह से जो हमारी लाइफ की हैबिट्स है, जो हमारी चॉइस है हेल्थ से रिलेटेड, जो भी हम एक्टिविटीज या जो भी काम करते हैं वो हमें बेस्ट फील कराते हैं और आ, हमारे जो परफॉर्मेंस है वो भी हमारी अच्छी होती है। Next, making healthy choices can increase your life time up to twenty years और मोर। जो हमारी हेल्थ चॉइसेस होती है, जैसे कि मैंने अभी आपको एक्सप्लेन किया, कुछ भी जो हम अडॉप्ट करते हैं अच्छी अच्छी हैबिट्स, वो जो है हमारी लाइफ टाइम को इंक्रीज कर कर देती है। इंक्रीज मीन्स हमारी जो लाइफ का टाइम है उसको लगभग 20 साल या उससे भी ज्यादा उसको वो बढ़ा देती है। But we don't want to just live a long time. लेकिन हमें जो है एक जो हम लाइफ जी रहे हैं, ऐसा नहीं कि हमें सिर्फ एक लंबी लाइफ जीनी है, बहुत लंबी लाइफ जीनी है कि हम 100 साल, 105 साल या इस तरह से 100 ईयर्स जो है जिए, ऐसा नहीं है। We want to look good and feel good during our entire life time. इसका मतलब है कि हम जितनी भी लाइफ जी रहे हैं वो हमारी लाइफ कैसी हो, वो हमें अच्छी लगे, लुक गुड, हमारा जो बिहेवियर है या जो हम देख रहे हैं उसमें सब हमें अच्छा हो, हम अपनी लाइफ को अच्छे से एंजॉय करें, उससे गुड फील करें और अपनी पूरी एंटायर मीन्स पूरी जो हमारा लाइफ टाइम है उसमें हम खुश रहें। एक होता है जीना और एक होता है मतलब कि लाइफ को जीना, एंजॉय करना कि आप फुल मस्ती से अच्छे से एंजॉय कर रहे हैं, और एक होता है लाइफ को गुजार देना कि जैसे चल रहा है चल रहा है। तो वही चीज ये कहना चाह रहे हैं। Next, when we were healthy physically, जब हम फिजिकली हेल्थी होंगे, फिजिकली मीन्स शारीरिक रूप से अगर हम हेल्थी होंगे, मेंटली, जब मेंटली, मेंटली मीन्स मानसिक रूप से हम हेल्थी होंगे, साइकोलॉजिकली, साइकोलॉजिकली भी एक तरह से मेंटली ही हो सकता है, आप इसको इसी में रख लीजिए, वैसे दोनों टर्म्स अलग है। इमोशनली, इमोशनली मीन्स जो हमारे इमोशंस होते हैं, कभी हम हैप्पी है, सैड है, तो इस तरह से जो हमारे इमोशंस है, इमोशनली भी हम अपनी लाइफ में हेल्थी, यानी कि जिस समय हमें गुस्सा करना चाहिए हम उस समय गुस्सा करते हैं, कितना करना चाहिए उस लिमिट में करते हैं, जो कब हमें हंसना है, कितना हंसना है, तो जब हमारे इमोशंस पे हमारा एक अच्छा सा कंट्रोल होगा, हमें पता होगा, तो उसको हम हेल्थी इमोशन कहते हैं। मान लीजिए किसी बच्चे ने एक जोक सुनाया, अच्छा जोक था, सभी लोग हंसे, लेकिन कोई जो है नहीं हंसा, उसको जरूरी नहीं लगा कि भाई क्या है, जोक ही तो है, नहीं हंसते, मतलब कि वो अपनी लाइफ को बस ऐसे ही जी रहा है, इमोशनली वो हेल्थी नहीं है।
नेक्स्ट, स्पिरिचुअली। स्पिरिचुअली मीन्स आत्मिक रूप से, यानी कि जो हमारी आत्मा है वो भी हमारी लाइफ से संतुष्ट हो। We can enjoy life to the fullest. अगर हम फिजिकली, इमोशनली, मेंटली, साइकोलॉजिकली, इन सब तरीके से अच्छे से अपनी लाइफ को एंजॉय करेंगे, हेल्थी होंगे, तो हम अपनी पूरी लाइफ को बहुत अच्छे से जी सकते हैं। तो ये था हमारा लाइफ को जीने के लिए कुछ टिप्स कि कैसे हम हेल्थी रह सकते हैं। अब इस चैप्टर में हमें कुछ इंस्ट्रूमेंट्स बताए गए हैं, सम इंपॉर्टेंट इंस्ट्रूमेंट्स, कि हम अपनी लाइफ से रिलेटेड किन किन इंस्ट्रूमेंट्स को अपनी लाइफ में यूज करते हैं। जैसे कि फर्स्ट है थर्मामीटर। थर्मामीटर का नाम आप सभी ने सुना होगा। जब भी आपको फीवर होता है आप डॉक्टर के पास जाते हो तो डॉक्टर क्या करता है, एक जैसे पेन है इस तरह से एक, एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट, पतला सा एक इंस्ट्रूमेंट होता है, कांच का बना हुआ, ऐसे आगे निप होती है, इसमें कुछ वाइट वाइट सा होता है, तो उसको जो है एक बोतल से निकालकर उसको हिलाकर या तो आपको मुंह में रखने के लिए बोलता है या अंडर आर्म्स में। तो वो जो ये इंस्ट्रूमेंट है इसको हम क्या कहते हैं, थर्मामीटर। याद आ गया होगा आप सभी को। तो वही होता है थर्मामीटर। चलिए उसके बारे में थोड़ा सा जानते हैं कि और क्या-क्या बताया है। A thermometer is device that measures the temperature of things. Thermometer जो है एक डिवाइस होता है जिससे कि हम मेजर, मेजर मीन्स नाप सकते हैं चीजों के टेम्परेचर को। The name is made up of two smaller words. जो थर्मामीटर का ये नाम है ये दो अलग-अलग और दो छोटे शब्दों से मिलकर बना है। फर्स्ट है थर्मो। क्या है थर्मो? इसका मीनिंग है हीट। थर्मो का मीनिंग हीट यानी कि गर्म। And meter, meter means measure. तो थर्मो का मतलब हीट और मेजर का मतलब, अ, मीटर का मतलब मेजर, यानी कि गर्मी को नापना। तो ये है हमारा थर्मामीटर का meaning. Next, one of the earliest inventors of thermometer was probably Galileo. तो शुरुआत में जो इन्वेंटर्स थे, इन्वेंटर्स यानी कि जो किसी किसी चीज की खोज करते रहते हैं उनको बोलते हैं इन्वेंटर्स। उसमें जो है, अ, थर्मामीटर को जिसने, अ, इन्वेंट किया था उसका नाम था गैलीलियो। क्या नाम था उनका? गैलीलियो। ये आपको लर्न करना है, थर्मामीटर को किसने इन्वेंट किया? गैलीलियो ने।
Next page, page number 198। A clinical thermometer is used to measure the temperature of our body. जो क्लिनिकल थर्मामीटर होता है, क्लिनिकल थर्मामीटर यानी कि जो डॉक्टर यूज करते हैं, उसका पूरा नाम है क्लिनिकल थर्मामीटर। तो वो जो है हमारी बॉडी के टेम्परेचर को नापने के लिए यूज किया जाता है। It measure the temperature in degree Fahrenheit. जो थर्मामीटर से हम टेम्परेचर नापते हैं वो डिग्री में नापते हैं। किस किस में? फर्स्ट है फ़ारेनहाइट और उसको शॉर्ट में लिखते हैं डिग्री फ़ारेनहाइट। सेकंड है डिग्री सेल्सियस, शॉर्ट में इसको हम लिखते हैं डिग्री और ये C for Celsius. A normal human body has a temperature of 98.4 degree Fahrenheit. जो एक नॉर्मल व्यक्ति की बॉडी का टेम्परेचर है वो कितना होता है? मैं दोबारा इसको रीडिंग कर रही हूँ, समझना। 98.4, ये जीरो मीन्स डिग्री फ़ारेनहाइट, तो फ़ारेनहाइट में कितना होगा? 98.4 डिग्री फ़ारेनहाइट और सेल्सियस में 37 डिग्री सेल्सियस। क्लियर? तो इस तरह से हम इनको रीडिंग करते हैं। ये डिग्री है और ये सेल्सियस, ये डिग्री और ये फ़ारेनहाइट। तो इस तरह से दो तरीके से हम जो है टेम्परेचर को मेजर करते हैं। नेक्स्ट है, whenever there is an infection in our body the temperature of the body increases, it is called it fever. जब भी हमारी बॉडी में कोई इन्फेक्शन हो जाता है तो उससे क्या होता है, हमारी बॉडी का टेम्परेचर इंक्रीज यानी कि बढ़ जाता है, जिसको हम फीवर कहते हैं। तो फीवर क्या है? बॉडी का टेम्परेचर इंक्रीज होना ही फीवर कहलाता है। जब भी हमारा टेम्परेचर 98.4 डिग्री फ़ारेनहाइट से ऊपर चला जाता है, यानी कि आप बोलते हो कि मेरे को 100 बुखार है, 103 था किसी को, किसी को 104 बुखार था, इस तरह से आपने सुना होगा, तो वो किसमें होता है? फ़ारेनहाइट में ही मोस्टली फीवर बताया जाता है। इस टॉपिक से नेक्स्ट कुछ लाइनें। The clinical thermometer also called the doctor's thermometer. जो क्लिनिकल थर्मामीटर है उसको हम डॉक्टर थर्मामीटर भी बोलते हैं। नॉर्मल जो हमारी लैंग्वेज है उसमें हम क्या कहते हैं इसको? Doctor's thermometer. Was develop by Gabriel Delanne Fahrenheit. तो जो ये व्यक्ति थे गैब्रियल डेलिन, इनके नाम पर ही जो ये फ़ारेनहाइट है, हमारा बॉडी का टेम्परेचर जो हम नापते हैं, इनके सरनेम पर ही रखा गया है इन 1715 एडी। यानी कि कब इसको उन्होंने इन्वेंट किया? 1715 एडी में। डन। अभी कैसा होता है, कैसा दिखता है, ये पूरा मैंने आपको वीडियो की स्टार्टिंग में समझाया था।